madhyapradesh की ऐतिहासिक टेपेस्ट्री के बीच स्थित गोहद किला जाट साम्राज्य की लचीलेपन और वास्तुकला कौशल के प्रमाण के रूप में खड़ा है। किले की कहानी 1515 में शुरू होती है, जब बमरौलिया जाट शासक सिंहदेव द्वितीय ने इसे अपने लोगों के लिए एक गढ़ के रूप में स्थापित किया था। उनका दृष्टिकोण क्षेत्र के उथल पुथल भरे रणनीतिक परिदृश्य के बीच जाटों के लिए एक सुरक्षित ठिकाना बनाना था। गोहद की रणनीतिक स्थिति ने इसकी प्रारंभिक सफलता में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। वैशाली नदी के तट पर स्थित यह किला एक तरफ से प्राकृतिक रूप से मजबूत था। सिंहदेव द्वितीय ने दो संकेंद्रित गोलाकार दीवारों, भव्य बुर्जों और सात रणनीतिक रूप से रखे गए द्वारों का निर्माण करके अपनी सुरक्षा को और मजबूत किया। अगली दो शताब्दियों में गोहद किला बढ़ते हुए जाट साम्राज्य के दिल की धड़कन बन गया। महाराज भीम सिंह राणा और महाराज छत्र सिंह राणा जैसे बाद के शासकों ने किले के परिसर का विस्तार किया, जिसमें भव्य महल, दर्शन कक्ष, मंदिर और पानी के टैंक शामिल थे। विशेष रूप से भीम सिंह राणा को गोहद को एक दुर्जेय शक्ति में बदलने का श्रेय दिया जाता है। उन्होंने मुगलों की ताकत को सफलतापूर्वक चुनौती दी, यहाँ तक कि कुछ समय के लिए ग्वालियर पर भी कब्जा कर लिया। उनके शासनकाल में शानदार नवीन महल का निर्माण हुआ, जो जाटों की वास्तुकला निपुणता का प्रमाण था। गोहद किले की दीवारें कई लड़ाइयों और घेराबंदी की गवाह है। इसने मुगलों, मराठों और अन्य क्षेत्रीय शक्ति के हमलों को सफलतापूर्वक विफल कर दिया। हालाँकि सत्रह में महादजी शिंदे के नेतृत्व में मराठा किले पर कब्जा करने में कामयाब रहे, जिससे अस्थायी रूप से जाट साम्राज्य का स्वतंत्र शासन समाप्त हो गया। इस झटके के बावजूद गोहद किले की विरासत कायम है। यह जाटों की अटूट भावना और मध्य प्रदेश के सांस्कृतिक परिदृश्य में उनके उल्लेखनीय योगदान का प्रतीक है। आज गोहद किला भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के तहत एक संरक्षित स्मारक है। पर्यटक अभी भी इसकी जटिल वास्तुकला को देखकर आश्चर्यचकित हो सकते हैं। हाथी गेट और चैन गेट, भव्य हॉल और शांत पानी की टंकियों जैसे भव्य प्रवेश द्वारों को देख सकते हैं। किले का राजपूत और मुगल स्थापत्य शैली का अनूठा मिश्रण उस सांस्कृतिक आदान प्रदान का प्रमाण है जो इसके उत्थान के दौरान विकसित हुआ था। गोहद किले की यात्रा केवल अतीत की यात्रा नहीं, यह क्षेत्र की जीवंत संस्कृति का एक गहन अनुभव है। किले के चारों ओर बसा गोहद शहर उन लोगों के जीवन की झलक पेश करता है जिन्होंने पीढ़ियों से किले की स्मृति को जीवित रखा है। स्थानीय व्यंजनों को स्वाद लेने से लेकर पारंपरिक लोक प्रदर्शन देखने तक गोहद की यात्रा इतिहास, संस्कृति और जाटों की अदम्य भावना के साथ एक अविस्मरणीय दृश्य का वादा करती है। गोहद किला सिर्फ एक ऐतिहासिक स्थल से कहीं अधिक है। यह मध्य प्रदेश के अतीत की समृद्ध टेपेस्ट्री का जीवंत प्रमाण है। इसकी कहानी लचीलेपन, वीरता और कलात्मकता की प्रतिभा की फुसफुसाती है, जो आगंतुकों को समय के पीछे जाने और बीते युग की भव्यता का अनुभव करने के लिए आमंत्रित करती है। मुझे आशा है कि यह व्यापक विवरण आपको गोहद किले के इतिहास और महत्व की गहरी समझ को पेश किया होगा। और भी किले के रहस्य और इतिहास को जानने के लिए हमारे videos देखें और videos को शेयर करें।